दोस्तों आरेश डीजानरी स्टीचिंग में आप सभी का स्वागत है तो आज की वीडियो में हम ब्लाउज का बैकनेक डियाइन बनाना बताएंगे तो वीडियो सुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सक्स्क्राइब के बगर में घंटी को भी जरूर दवाईएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो की अपडेट मिल सके तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं गले की चोड़ाई नदाइंच लेंगे दस इंच तक इसे हम डीप रखेंगे यहां पर देखिए हम आधा इंच बढ़ाएंगे इस तरह हम बनाएंगे अब हम इसे कट कर लेंगे अब इसे हम कपड़े पर रखके कट करेंगे इस तरह हमें डबल फोल्ड करना है अच्छे से मिलाते हुए रखेंगे पहले हम गला त्यार कर लेंगे गले पर भी हमने इस लाई लगा दी है अब हम कट लगा देंगे अब हम इसे पलट लेंगे इस तरह से हम पलटते हुए किनारे से बनाते हुए इस लाई लगा देंगे विजाइन बनाने के लिए इस तरह से हमने गोल्डेन पट्टी तयार की है बहुत चोड़ी यह नहीं है यह आधा इंच से भी कम चोड़ी पट्टी इस तरह हमने तयार की है इस तरह लेंगे गोल्डेन वारे ब्लाउच पा बाडर है तो बाडर से मैच करता हुआ हम लेंग अब हम दिखे यहां पर नीचे की साइट से दो इंच पर निसान बना देंगे और भी हमें नीचे की साइट से दो इंच पर निसान बनाना हैं इस्तरर से भी हम निसान बना देंगे, अधा इंच छोडते हुए पूरे गले पर निसान बनाना है, और यहां पर भी हम आधा इंच छोड़ेंगे दोनों साइब से हमें आधा इंच छोड़ते हुए पूरे गले पनिसान बनाना है इस तरह हम बनाएंगे इसी तरह हमें इधर भी बनाना है अब हम पट्टी लेंगे और जहां से हमने निसान बनाया है वहीं से हमें लगाना है देखे इस तरह से हमने पट्टी लगा ली है इसी तरह हमें इधर भी लगाना है इस तरह से हमारी दोनों साइड में लग गई है अब हम लेख लगाएंगे इस तरह दिखे हमने लेख लगाया है इसी तरह हमें इधर भी लगाना है इस तरह से हमारा दोनों साइड में लग गया है यह ब्लाउच का बाडर लेंगे और एक साइड से यह हमारा बाडर ज्यादा चौणा है एक साइड से हम उपर की साइड से हम पट्टी निकाल लेंगे इतनी चौणा हम कट कर लेंगे अब इसे हम नीचे की साइड से लगाएंगे हां पर हम इस तरह बनाते में हम लगाएंगे हम देखें नीचे की साइड से लाज लगाएंगे तो नीचे की साइड से हम इस तरह मोड़ेंगे हमारा नीचे से कटा है इस तरह से हमने दोनों साइड से सिलाई लगा ली है हम पर देखें हम एक बटन बनाएंगे और लगाएंगे इस तरह हमें यहां पर लगाना है इस तरह से हमने यहां पर बटन लगा भी है अब यह हमारा डिजाइन बन गया है तो हमारा यह डिजाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद